जय हिंद दोस्तों, जैसा कि हम लोग पिछले वीडियो में त्रिकोणमिति के परिचय का क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखे थे, समझ सिक्स को देखे थे और फाइव को भी देखे थे उसके पिछले वाले वीडियो में। इसी तरह से आज हम आप लोगों के लिए क्वेश्चन नंबर सेवन को लेकर आए हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा क्या कह रहा है, आसानी से समझिएगा, एकदम ईजिली समझिएगा, एकदम आसानी से समझ में आएगा, घबराइएगा नहीं। और हाँ, अगर चाहते हैं कि आगे और भी वीडियो आप तक जाए तो पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अन्यथा पहले वीडियो देख लीजिए, अगर आपको समझ में आएगा तो सब्सक्राइब कीजिएगा, अन्यथा ना कीजिएगा। और हाँ, दोस्तों के पास शेयर जरूर कीजिएगा, ताकि बहुत से बच्चे जो लोग, जिन लोगों को त्रिकोणमिति में प्रॉब्लम है, जिनको क्वेश्चन बनाने में समस्याएं आ रही है, वो अपनी क्वेश्चन को अच्छी तरीके से बना पाए, वो अच्छी तरीके से समझ पाए। क्लियर? तो चलिए जरा सा क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पहले क्वेश्चन को समझिएगा, फिर आप लोग पहले क्वेश्चन समझ में आएगा, खुद ही वो आपके सामने खुद ही कमजोर पड़ जाएगा, खुद ही आपसे वो डरने लगेगा, समझे? बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि त्रिकोणमिति हार्ड होता है, हार्ड होता है, ऐसा कुछ नहीं होता है। त्रिकोणमिति कोई ऐसा कठिन चैप्टर नहीं है, बहुत ईजी है। तो जैसा देखिए हम आपको यहाँ पे ईजी करके दिखा रहे हैं, देखिएगा कह रहा है क्या क्वेश्चन में, यदि कॉट थीटा का मान सात बटा आठ है, <clears throat> देखिए क्या कह रहा है, कॉट थीटा का मान क्या दे दिया सात बटा में आठ, तो कुछ नहीं कह रहा, कह रहा कि वो देखिए एक प्लस में साइन थीटा इंटू एक माइनस साइन थीटा और बटा में एक प्लस में कॉस थीटा इंटू एक माइनस कॉस थीटा का मान निकालना है। एक ये क्वेश्चन हो गया। दूसरा क्वेश्चन ये कह रहा है कि कॉट स्क्वायर थीटा का मान निकालना है। दो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। क्लियर? क्वेश्चन समझ गए? दो, एक केवल कॉट थीटा का मान दिया है और बाकी दोनों क्वेश्चन का आंसर आपसे पूछ रहा है। तो सबसे पहली चीज देखिएगा यहाँ पे, सबसे पहली चीज यहाँ पे पहले हम लोग एक समकोण त्रिभुज बनाएंगे। क्या बनाएंगे? समकोण त्रिभुज बनाएंगे। देखिएगा यहाँ पे, तो ये आपका एक छोटा सा हो गया समकोण त्रिभुज। क्लियर? अब देखिएगा इसमें कह रहा है कॉट थीटा, तो बउआ थीटा या तो हम यहाँ नहीं तो यहाँ कहीं भी ले सकते हैं, ले सकते हैं ना। नाम इसका कुछ भी ले लीजिए, कोण का देखिए ए, ये बी, ये सी। क्लियर हो गया। अब देखिए अगर मान लीजिए हम थीटा यहाँ लेंगे, आपके मन में ऐसी बात आ रही है कि आप थीटा वहाँ क्यों ले रहे हैं, आप कहीं भी लीजिएगा कोई दिक्कत नहीं है। अगर थीटा हम यहाँ मानेंगे तो थीटा जहाँ मानेंगे जस्ट उसके सामने वाला भुजाएं क्या होगी, लंब होती है कि नहीं, लंब होती है, एकदम होगी। तो जैसा पहले देखिएगा इधर दिया क्या है, कॉट थीटा बराबर सात बटे आठ, तो इसको लिखेंगे हम लोग, देखिए हल लिख करके लिखेगा आप लोग कि cot, sorry cot, ओहो, cot theta is equal to seven by eight दिया है ना।
कॉट थीटा का मान क्या दिया है, सात बटे में आठ। कॉट का फॉर्मूला क्या होता है मालूम है आपको? फॉर्मूला नहीं मालूम है, देखिए हम लिख रहे हैं। कॉट का फॉर्मूला होता है आधार, क्या होता है आधार, और बटा में क्या होगा आपका लंब, क्या होता है लंब। क्लियर हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे ऊपर में आधार है, यहाँ पे ऊपर में सात है, मतलब कि आधार का मान क्या हो गया सात, और देखिए नीचे में लंब है और नीचे में यहाँ पे आठ है, तो इसका मतलब लंब का मान क्या हो गया आठ। क्लियर हो गया, क्लियर हो गया। इसका मतलब ये हो गया कि सामने वाली भुजा ये लंब है तो लंब का मान क्या है आठ है, इसका मतलब इसका वैल्यू क्या आ जाएगा आपका आठ। क्लियर हो गया। और बात आती है आधार की, तो ये लंब है और ये क्या होगा आधार कहलाएगा, तो ये आधार होगा। बाकी ये कर्ण, कर्ण तो हमेशा जो सबसे बड़ी भुजा होगी उसको क्या बोलेंगे कर्ण बोलेंगे, तो ये तो बड़ी भुजा है नहीं, ये बचा जो हमारा क्या कहलाएगा आधार कहलाएगा। इसको हम लोग क्या बोल देंगे बउआ सेवन बोल देंगे। क्लियर, क्लियर हो गया। अब बात आती है किसका, तो इस क्वेश्चन को निकालने की, इस क्वेश्चन को बनाने की। तो ये देखिएगा इसमें साइन आया है कॉस आया है, साइन आया कॉस आया, तो जब तक हम साइन और कॉस का मान नहीं निकालेंगे तब तक ये बन पाएगा क्या, बनेगा क्या, नहीं बन पाएगा। और साइन कॉस का मान में फॉर्मूला में उसका क्या होता है कर्ण आता है, क्या आता है कर्ण आता है। तो सबसे पहले कर्ण निकालना जरूरी है, जरूरी है ना, ये कर्ण निकालना जरूरी है। चलिए तो इसको देखेंगे जैसे कर्ण निकलेगा कैसे। देखिए कर्ण के बारे में पाइथागोरस बोले, देखिए देखिए क्या लिखेंगे हम लोग इस बात को, पाइथागोरस, पाइथागोरस के प्रमेय से, के प्रमेय से, उनके थ्योरम से। क्लियर। देखिए इधर जैसा वो क्या बोले थे, वो बोले थे कि आप लंब के स्क्वायर को ले लीजिए, ले लीजिए, देखिए, और ये लंब का स्क्वायर लीजिए, ये कर्ण का स्क्वायर लीजिए, आप लंब का स्क्वायर ले लीजिए यहाँ पे और एक कर्ण का स्क्वायर यहाँ पे ले लीजिए, दोनों के स्क्वायर करके आप जोड़िएगा ना तो वो खुद ही कर्ण के स्क्वायर के वो क्या होता है बराबर होता है। ये बात कौन बोले थे, पाइथागोरस। तो लिखेंगे देखिए ये कर्ण स्क्वायर जो होता है ये बराबर होता है किसके, किसके बराबर होता है, तो ये लंब के स्क्वायर को करेंगे और साथ ही साथ क्या हम आधार के स्क्वायर को करेंगे और दोनों को ये जोड़ेंगे तो क्या होगा, क्या होगा, ये कर्ण के स्क्वायर के बराबर होगा। इसका मतलब ये कि कर्ण के जगह हमने क्या लिखा, कर्ण लिख दिया, लिख दिए स्क्वायर तो स्क्वायर। लंब का मान देखा जाएगा तो कितना होगा आठ, देखिए लंब का मान आठ, तो आठ का स्क्वायर करेंगे, आप प्लस में आधार का स्क्वायर, आधार का वैल्यू क्या है सेवन, मतलब सात का स्क्वायर कर देंगे। अब देखिएगा तो आठ का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा चौंसठ, प्लस में सात का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा उनचास। क्लियर हो गया। अब देखिए इधर देखिए ये कर्ण के ऊपर में क्या स्क्वायर है, उधर जाएगा तो रूट बनाएगा, अंडर रूट में आएगा, तो ये आपका रूट बना दिया। क्लियर। इन दोनों को जोड़ेंगे तो क्या आएगा एक सौ तेरह आ गया। एक सौ तेरह के वर्गमूल निकलेगा क्या, नहीं निकलेगा ना, मतलब कि ये हो गया कि ये कर्ण का मान क्या आ गया एक सौ तेरह, वो भी कैसे, तो रूट में। क्लियर हो गया। ये कर्ण का मान क्या आ गया, एक सौ तेरह रूट में आ गया। क्लियर हो गया। अब चलिएगा जरा सा, तो अब हम लोग का देखिए क्वेश्चन ये कह रहा है, क्वेश्चन ये कह रहा है ना, आप देखिए पहले इस क्वेश्चन को सॉल्यूशन करके छोटा भी कर सकते हैं और उस छोटा का मान आप निकाल सकते हैं, नहीं तो इस पर भी रख के आप मान निकाल सकते हैं। क्लियर। तो जरा सा देखिएगा, पहले आपको देखिए दो नंबर क्वेश्चन बहुत ईजी है, पहले इसको दिखा दे रहे हैं यहाँ पे, उसके बाद थोड़ी सी जगह के अभाव की वजह से फिर यहाँ पे हम इसको सॉल्व करेंगे। क्लियर। देखिए यहाँ पे कह रहा है कॉट स्क्वायर का, किसका निकालना है मान, कॉट स्क्वायर का। तो कॉट स्क्वायर की बात कर रहे हैं, देखिए ध्यान से, ये कॉट स्क्वायर दो नंबर क्वेश्चन है, कॉट स्क्वायर थीटा का मान निकालना है। तो कॉट का मान क्या है पहले बताइए, सात बटा में आठ, तो इसके जगह पे लिखेंगे हम लोग, देखिए सात बटा में आठ, कॉट का मान जितना दिया उतना रख दिया ना, ये ऊपर में स्क्वायर दे रहा है स्क्वायर, तो इसके ऊपर स्क्वायर रखेंगे क्या, रखेंगे। स्क्वायर का मतलब क्या होता है, सात के ऊपर मुंडी पे दो है, मतलब सात गुने सात कितना बार, दो बार। क्लियर। तो इसको लिखेंगे हम लोग सात गुने सात, और नीचे आठ के स्क्वायर, आठ का भी स्क्वायर होगा कि नहीं, नहीं आ रहा क्या, देखिए देखिए ऐसे देखिए, इस चीज को आप बताइए, इस सात के ऊपर ऐसे लिख सकते हैं दो, आठ के ऊपर भी है तो आठ के ऊपर दो लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते, क्लियर। तो सात के ऊपर दो लिखने का मतलब सात गुने सात कितना बार, दो बार, और आठ के ऊपर भी दो होने का मतलब कि आठ गुने आठ कितना बार, दो बार। तो इसको करेंगे सात सात उनचास और आठ आठ चौंसठ, क्या हो गया, ये आपका क्वेश्चन नंबर दो का आंसर आ गया। क्लियर हो गया। अब question number 1 की जरा सा बात करेंगे तो question number 1 थोड़ी सी लंबा है, तो इसको जरा सा यहाँ पर देखेंगे, अगर होगा तो सही है इतना में, नहीं तो आगे हम इसको साफ करके देखा जाएगा। क्लियर। अब जरा सा देखिए, तो question number 2 की देखिए बात कर रहे हैं यहाँ पे, question number 2 की बात किया जाएगा, यहाँ तो नहीं हो पाएगा, यहाँ नहीं हो, यहाँ देखिएगा question number 2 की अगर बात की जाए तो वन प्लस में क्या कह रहा है, साइन थीटा, और यहाँ पे कह रहा है नीचे वन प्लस में कॉस थीटा, और भी आगे दे रहा है देखिए यहाँ पे वन माइनस में साइन थीटा, और देखिए यहाँ पे दे रहा है क्या, यहाँ पे वन माइनस में कॉस थीटा। दिक्कत नहीं ना, क्वेश्चन जस्ट उतारे हैं। अब देखिएगा तो वन प्लस में साइन थीटा कह रहा है, तो सबसे पहले चीज की साइन का मान निकालना पड़ेगा, निकालना पड़ेगा ना, तो साइन का मान पहले हम लोग निकालेंगे, फिर कॉस का मान निकालेंगे, उसके बाद इस पे रख देंगे तो खुद ही मान वो आ जाएगा। तो यहाँ पर लिखेंगे देखिए साइन बराबर साइन थीटा बराबर फॉर्मूला होता है आपका लंब बटा में कर्ण। क्या होता है, लंब बटा में कर्ण। तो अगर यहाँ पर हम देखेंगे तो ये आपका क्या हो गया, लंब ऊपर में, नीचे क्या हो गया आपका कर्ण हो गया। क्लियर। तो लंब ऊपर है मतलब इस लंब का वैल्यू क्या है, आठ है, तो हम लोग ऊपर लिख देंगे आठ और नीचे कर्ण का मान क्या है, एक सौ तेरह रूट में। क्लियर हो गया। ये किसका मान है, तो ये आपका साइन का मान आ गया। क्लियर हुआ, साइन का मान आ गया। अब कॉस का मान निकालेंगे तो यहाँ पर देखिए हम लोग कॉस का मान निकाल रहे हैं। कॉस थीटा बराबर फॉर्मूला होता है आधार बटा में क्या होता है, कर्ण। क्या होता है, आधार बटा में कर्ण होता है। तो आधार का मान देखिए क्या है, ये सात है तो ऊपर हम लिख देंगे सात और नीचे क्या आ जाएगा, कर्ण ना, कर्ण का मान है एक सौ तेरह। क्लियर हो गया रूट में, क्लियर। तो ये हो गया आपका कॉस का मान, ये हो गया आपका साइन का मान, क्लियर। तो इस पर रख के हम लोग मान निकालेंगे ना, चलिए जरा सा। तो यहाँ देखिए वन प्लस में साइन थीटा दे रहा है, तो यहाँ पर लिखेंगे वन आ प्लस में साइन थीटा का मान क्या है, आठ बट्टा में अंडर रूट में क्या, तेरह। क्लियर हो गया। अब देखिए और क्या है, वन माइनस साइन थीटा मतलब वन आ माइनस आठ बट्टा में अंडर रूट में तेरह का ये रूट में। क्लियर हो गया। जैसे ये है बस इसका मान रख रहे और कुछ नहीं किए। ये बीच में पाई है लंबी वाली, तो हम भी यहाँ पर पाई पार दे लंबी वाली। क्लियर। अब समझिएगा जरा सा, तो यहाँ पर देखिए वन आप प्लस में कॉस है ना, कॉस का मान क्या है, सात बटा under root one hundred thirteen, एक सौ तेरह। तो लिखेंगे देखिए सात बटा में एक सौ तेरह रूट में। क्लियर हो गया। अब यहाँ पर देखिएगा माइनस में यहाँ पर रखेंगे one minus cos theta, cos theta का मान सात बटा अंडर रूट में एक सौ तेरह, तो देखिए सात बटे अंडर रूट में एक सौ तेरह। क्लियर हो गया। अब समझिएगा जरा सा मेरे बातों को, यहाँ पर देखिए जैसे ही इसको देखें तो खटक से मेरे माइंड में, आपके माइंड में, आप बचपन में पढ़े होंगे, देखिए ये ए है, यहाँ भी ए है, ये बी है, यहाँ भी बी है, मतलब ये कि ये ए प्लस बी है और ये ए माइनस बी है, ये ए प्लस बी है और ये ए माइनस बी है। इसका मतलब ये कि आपको देखिए ए प्लस में B into A minus B बराबर एक फॉर्मूला होता है ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर, ये आपका एक फॉर्मूला होता है, ये आपका फॉर्मूला जस्ट इसी रूप में यह है, है कि नहीं है। तो ये जैसे देखिए यहाँ पे A plus B into A minus B है, इसके बदले A square minus B square लिखा गया है, तो यहाँ पर हम इसके बदले देखिए तो वन का स्क्वायर, देखिए ए का मान क्या है वन, तो वन का स्क्वायर माइनस में क्या है बी का स्क्वायर ना, मतलब आठ बट्टा में एक सौ तेरह के स्क्वायर कर सकते हैं कि ना कर सकते हैं। क्लियर हो गया, क्लियर हो गया, बोलिए हाँ या ना। इसी बात को जस्ट नीचे लिख सकते हैं, एक का स्क्वायर माइनस में सात बटा एक सौ तेरह रूट में इसका स्क्वायर। क्लियर हो गया, दिक्कत किसी को नहीं ना, आगे चलेगा। तो एक का स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा हम लोग का, क्या आएगा, एक ही आएगा। अगर बात करेंगे, देखिएगा, अगर बात करेंगे आठ के स्क्वायर की तो कितना आएगा, चौंसठ आएगा। और नीचे देखिए अंडर रूट ये और ये स्क्वायर, अंडर रूट से स्क्वायर कट जाता है क्या इसके, तो क्या बचेगा यहाँ पे एक सौ तेरह बचेगा। क्लियर हो गया, क्लियर हो गया। अब समझिएगा, ये देखिए नीचे वाले का अगर हम स्क्वायर करेंगे तो एक का स्क्वायर कीजिएगा तो क्या आएगा, एक ही आएगा, माइनस है तो यहाँ पे माइनस, यहाँ माइनस है, माइनस है। देखिए सात का स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा, उनचास आ जाएगा। नीचे में देखिए एक सौ तेरह रूट है और ये स्क्वायर है, तो रूट से स्क्वायर कट जाता है तो बच जाएगा आपका क्या, एक सौ तेरह। क्लियर हो गया।
अब देखिए ऊपर में देखिए यहाँ पे एक लिखिएगा, यहाँ भी आप एक लिखिएगा, क्लियर। एक छुपा होता है तो ऊपर बटा पर घटाव अलग करेंगे, नीचे बटा पर घटाव अलग करेंगे। तो ये देख 113 और एक का लघुत्तम क्या आएगा, 100 आपका तेरह, एक सौ तेरह बार में ये कट के कटेगा ना, और एक से गुना करेंगे तो आपका 113 और माइनस में चौंसठ है तो ये चौंसठ, क्लियर। अब देखिए नीचे यही काम करेंगे, एक और 113 का लघुत्तम निकालेंगे तो 113 आएगा, बट्टा पर घटाओ तो आता होगा आप लोगों को ना। अब देखिए एक के पहाड़ा में 113 बार में, 113 बार में है तो 113 से एक में गुना करेंगे 113 आएगा, आइए माइनस है तो माइनस, और यहाँ पे उनचास है तो उनचास, क्लियर। ये देखिए यहाँ पर आपका बच गया अब क्या, 113 में से आप चौंसठ घटाइएगा, चौंसठ घटाइएगा ना, कितना आएगा देखिए यहाँ पे 113 में से चौंसठ घटाइए तो कितना आएगा, देखिए तेरह, ये हो गया तीन में से चार नहीं जाएगा तो ले लिया हासिल, तेरह में से ये कितना है, ये चार गया तो बच गया नौ, ये हो गया आपका दस में से छः गया चार, मतलब ऊपर आपका बच जाएगा क्या उनचास, देखिए उनचास बटा में क्या 113, और ये इसमें बच जाएगा आपका चौंसठ बटा में 113, तो 113 113 कट गया, कट गया, ऊपर में आपका क्या बच गया ये उनचास, और नीचे क्या बच गया चौंसठ, क्या बच गया चौंसठ, तो ये आपका हो गया यहाँ पे आंसर, क्लियर हो गया। उनचास बटा में चौंसठ आपका आंसर आ गया। अगर समझ में आया होगा तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को बजा, बजा दीजिएगा, और हाँ दोस्तों तक शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि यही दोस्त आपके जब देखेंगे तो आपको थोड़ा सा अगर कहीं समस्या होगी तो वो भी हेल्प कर सकते हैं, या आप अपने दोस्तों को हेल्प कीजिए ताकि ये, ये वीडियो, ये आपके मैथ्स, ये सारे के सारे आपके माइंड में फिट रहे। क्लियर। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, सब खैर, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम।